हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले what is data types in Python. Python में आखिरकार data types होते क्या हैं? तो data types क्या होते हैं ये हम एक स्टेटमेंट से समझते हैं। Data type represents which type of value we have. हमारा टाइप बताता है हमारे पास किस टाइप की हमारे पास वैल्यू है, हमारा वैल्यू का जो टाइप बताता है, हमारे पास किस टाइप का डाटा है वो हमें जो कौन बताता है, data type बताता है। तो हमें काफ़ी सारे data types आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि न्यूमेरिक, बूलियन, सेट और डिक्शनरी और सीक्वेंस टाइप्स। इसके अंदर भी काफ़ी सारे, जैसे न्यूमेरिक में आ गए आपके इंट, फ्लोट, कॉम्प्लेक्स, बूलियन में आपके जो है बूलियन वैल्यूज आ जाती है ट्रू फॉल्स वाली, और सीक्वेंस टाइप में आपके जो है लिस्ट, स्ट्रिंग और टपल आ जाते हैं, और डिक्शनरी में आपकी जो है डिक्शनरी डिक्ट वैल्यू आ जाती है, ठीक है। मैपिंग जिससे आप जिसके अंदर एक की और एक वैल्यू होती है, समझ रहे हो आप डिक्शनरी किस टाइप की होती है ना, तो उस टाइप की वैल्यूज आ जाती है। सेट्स आ जाते हैं, सेट्स में सेट भी आते हैं और फ्रोजन सेट्स भी आते हैं। तो हमारे पास काफ़ी सारे जो है data types होते हैं, और हमारे पास स्ट्रिंग data type भी होता है एक, ठीक है, और हमारे पास एक बाइनरी data type भी होता है। बाइनरी जो है वो इतना कॉमन है, मतलब वो इतना माना नहीं जाता, लेकिन मैं उसके बारे में भी जो आपको बताऊंगा ताकि आपको पता होना चाहिए कि हमारे पास कितने टाइप की डाटा और किसका क्या यूज़ होता है और मतलब उसको कैसे जो यूज़ करा जाता है प्रोग्राम्स में, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे int, float, complex, boolean values और स्ट्रिंग। आज के वीडियो में हम जो अपने 5 data types देखेंगे। तो सबसे पहले हम जो अपनी जुपिटर नोटबुक को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने जो अपनी जुपिटर नोटबुक जो है यहाँ पे ओपन कर लिया, आप यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ पे मैं आपको इंट data type के बारे में बताऊंगा। इंट मतलब इंटीजर, इंटीजर वो भी न्यूमेरिक वैल्यू हो सकती है, वो प्लस में भी हो सकती है, वो माइनस में भी हो सकती है, वो जीरो भी हो सकती है, ठीक है, कुछ भी हो सकती है, लेकिन उसमें जो है डेसिमल वैल्यूज नहीं आती है। डेसिमल वैल्यूज के लिए हमारे पास एक दूसरा data type है जिसका नाम है फ्लोट, ठीक है। तो इंट में जो है डेसिमल वैल्यूज नहीं आती और ना ही कॉम्प्लेक्स वैल्यू आ जाती। इमेजिनरी नंबर जो है इंट में नहीं आते, हमारे इंट में आते खाली normal values, numerical values, okay. तो मैं आपको प्रिंट करवा के दिखाता हूँ। जैसे हमने यहाँ पे ए लिया और यहाँ पे हमने इनपुट करा दिया उसमें 10, और यहाँ पे हमने प्रिंट करवा दिया ए को, प्रिंट ए, तो हमारी 10 आ गई। अगर हमें नहीं पता ये कौन सी data type है तो हम किस तरह से जो चेक करेंगे, हम यहाँ पे सिंपल एक कमांड लिखेंगे टाइप, और इसके अंदर हम जो है ए डाल देंगे। हमें ए का टाइप चेक करना है तो हमने ए डाल दिया, और यहाँ पे इसने बता दिया हमारे पास जो है इंटीजर data type है, तो इंट यहाँ पे इसने दे दिया हमें, ठीक है। अगर हम यहीं पे 10 की जगह हम यहाँ पे 10.20 लिख दिए हमने, और इसको जो हमने रन करवा दिया, और यहाँ पे अब हमें पता चल गया कि ये जो डेसिमल वैल्यू कौन सी होती है, फ्लोट होती है, हमें पता चल गया, ठीक है।
अब हमें नहीं पता कि कंप्यूटर को पता चला या नहीं पता चला, तो हम जो इसका टाइप चेक करवा के जो है पता लगा सकते हैं। इसको जब रन करवाते हैं तो यहाँ पे फ्लोट लिखा गया, तो हमें पता चल गया जी कंप्यूटर जी को भी पता चल गया, ठीक है। अब कॉम्प्लेक्स वैल्यू कौन सी होती है मैं आपको बताता हूँ। अगर आपने 11th 12th में कॉम्प्लेक्स नंबर चैप्टर पढ़ा है तो आपको पता ही होगी कॉम्प्लेक्स वैल्यू। अगर नहीं पढ़ा तो मैं आपको बता देता हूँ। कॉम्प्लेक्स वैल्यूज वो वैल्यूज होती हैं जो कि रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर को प्लस करके बनाई जाती है। जैसे कि हमारे पास एक वेरिएबल नहीं कह सकते आप, python में वेरिएबल्स नहीं होते, भूलना मत, ऑब्जेक्ट होते हैं। तो यहाँ पे b is equal to हमने यहाँ पे लिख दिया, कोई भी इमेजिनरी वैल्यू ले लेते हैं 5i या 5j, कुछ भी ले सकते हैं। J जो हमारा इमेजिनरी नंबर है, इमेजिनरी जो है वैल्यू बन गई है एक, और यहाँ पे हमने b को जो है प्रिंट करवा दिया तो हमारा जो है यहाँ पे आ गया। अब हमें जो b का टाइप चेक करना है तो आप वो टाइप चेक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सी वैल्यू है। यहाँ पे टाइप लिख के हमने यहाँ पे b दे दिया, इसने बता दिया जी कॉम्प्लेक्स वैल्यू है। तो इमेजिनरी वैल्यूज ऐसे होती है। इसमें हम जो है 5 प्लस j भी कर देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे हमने 5 प्लस एक वेरिएबल यहाँ पे हमें देना पड़ेगा, जैसे हमने यहाँ पे दे दिया 1j, तो ठीक है। हमने यहाँ पे फिर हमारे यहाँ पे आ गया। यहाँ पे अगर आप 0j भी लिख दोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी, 0j भी आ जाएंगे, लेकिन एक वेरिएबल आपको यहाँ पे देना पड़ेगा, एक जो है नंबर आपको यहाँ पे देना पड़ता है, ठीक है। तो हमें पता चल गया कि कॉम्प्लेक्स नंबर क्या होते हैं। एक रियल नंबर और एक इमेजिनरी नंबर को प्लस करवा के जो नंबर बनता है उन्हें हम कहते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर। पता चल गया आप सभी को, ठीक है जी। अब हमारे पास आते हैं एक string value, string data type, sorry string data type. तो स्ट्रिंग data types क्या होते हैं मैं वो बताता हूँ आपको। हमने यहाँ पे एक सी ऑब्जेक्ट ले लिया जिसके अंदर हमने इनपुट करवा लिया कि हमें लिख दो हेलो या welcome to our channel, ठीक है। और हमें इसको प्रिंट करवाना है, यहाँ पे हमने प्रिंट लिख दिया, प्रिंट सी, हमारे यहाँ पे लिखा गया welcome to our channel. तो सी में हमने जो ये प्रिंट, ये स्ट्रिंग है, ये हमारी जो welcome to our channel हमने लिखा है स्ट्रिंग है। स्ट्रिंग कैसे है, हमने क्योंकि इसके बाहर जो है डबल कोट्स लगाए हैं। डबल कोट्स में कोई भी वैल्यू हम लिखते हैं, कोई भी, या फिर आप अल्फ़ाबेटिकल या फिर आपको कोई भी करेक्टर आपको लिखना पड़ता है वो आप स्ट्रिंग में लिखोगे। अगर आप सिंपल ऐसे ऐसे ये हटा दोगे, वैलिड सिंटैक्स एरर आपका यहाँ पे आ जाएगा। देखिए इनवैलिड सिंटैक्स एरर आपका यहाँ पे आ गया। तो इस तरीके से नहीं कर सकते आप, ठीक है। तो हम इसका टाइप चेक करवाते हैं तो यहाँ पे हमें बता देगा जी ये स्ट्रिंग वैल्यू है, तो str, ठीक है। पता चल गया आपको क्या होती है। और अब आती है हमारी, इसके अंदर आप जो है डबल कोट्स भी लगा सकते हैं और सिंगल कोट्स भी लगा सकते हैं, इससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता।
ठीक है। आप इस तरीके से कुछ भी कर सकते हैं। अब आपकी आती है यहाँ पे आपकी बूलियन वैल्यू, जिसमें आपको पता एक दो ही कंडीशन होती है बूलियन वैल्यू में, या तो वो चीज़ सही है या चीज़ वो गलत है, मतलब या तो वो ट्रू है या वो फॉल्स है, ठीक है। जैसे कि हमने यहाँ पे a is equal to मैंने लिया ट्रू और यहाँ पे मैंने a को प्रिंट करवा दिया, तो यहाँ पे ट्रू आ गया। आप कहोगे कि ये तो हमें पता ही नहीं चला ये कैसे आ गया, हमें नहीं पता ये बूलियन है कि नहीं, तो आप इसका टाइप चेक करवा लीजिए। और अभी एक और चीज़ बताता हूँ आपको, तो बूल वैल्यू आ गई, ठीक है। अगर ये स्ट्रिंग होती तो ये यहाँ पे एरर आ जाता, हमारा यहाँ पे एरर आ जाता, क्योंकि हमने यहाँ पे डबल कोट्स नहीं लगाए, डबल कोट्स नहीं लगाए यहाँ पे हमने, तो हमारा एरर आ जाता। अगर ये ट्रू बूलियन वैल्यू नहीं होती, जैसे हमने इसी के अंदर लिखते हैं, इसके यहाँ पे हमने डबल कोट्स लगा दिए, ठीक है। अब हमने इसको प्रिंट करवाया, अगर हम अब इसको प्रिंट करवाएं, मतलब इसका टाइप चेक करें, तो यहाँ पे हमें स्ट्रिंग देगा, स्ट्रिंग, ठीक है। हमने डबल कोट्स में ट्रू लिखा तो हमारा यहाँ पे हमें स्ट्रिंग दे दिया। अगर हम डबल कोट्स में नहीं लिखते तो हमारे यहाँ पे इसे बूलियन वैल्यू दे दी, ठीक है। इस तरीके से जो आपको पता चल गया। अगर आप यहाँ पे फॉल्स लिखते हो, फॉल्स भी आपका जो है बूलियन वैल्यू में ही आता है। फॉल्स लिख दिया आपने तो आपको दोबारा वो बूलियन वैल्यू में आ गया, ठीक है। तो आपको पता चल गया 5 तरह के data types आपको पता चल गए, जो कि इंट, फ्लोट, कॉम्प्लेक्स और स्ट्रिंग और बूलियन, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे आपको एक और चीज़ बता दूँ कि अगर यहाँ पे मैं फॉल्स का एफ छोटा लिखता हूँ तो यहाँ पे एरर आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे एरर आ जाएगा। यहाँ पे एफ जो है कैपिटल ही माना जाता है, एफ जो यहाँ पे कैपिटल ही माना जाता है, ठीक है। आपको इतना पता चल गया। तो आज की वीडियो में बस मैं 5 ही डाटा टाइप लेकर चल रहा हूँ, ताकि आपको जो है ज़्यादा कन्फ्यूज़न ना हो, तो आप जो इजीली जो है स्टेप बाय स्टेप जो आगे बढ़ते रहें, ठीक है। अगर आपको ये सब समझ आ गया तो आप मेरी नेक्स्ट वीडियो को फॉलो करना, अगर नहीं आया तो वीडियो को रिपीट कर लो एक बार, एक बार और मतलब देखोगे तो जो आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। वैसे आपको आ ही गया होगा समझ। मैं आपसे जो है अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों।